राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के सुर बार बार बदलते हुए सुनाई दे रहे हैं। कभी वह पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट के समर्थन में अपनी बात रख देते हैं तो कभी सचिन पायलट के खिलाफ वह डंके की चोट पर कई बड़े ऐलान करते हुए नजर आते हैं। फिलहाल यहां पर सभी यही जानना चाहते हैं कि सचिन पायलट ने जो तीन मांगे रखी हैं, क्या उन मांगों को वह पूरा करेंगे या फिर नहीं। सचिन पायलट ने गहलोत सरकार को पंद्रह दिनों का अल्टीमेटम दिया। इकतीस मई तक उनकी मांगे पूरी नहीं की गई तो वह एक जून से आंदोलन की शुरुआत भी कर सकते हैं। और इसी बीच अशोक गहलोत ने संकेत दे दिए हैं कि उनका साफ तौर से इनकार है इन मांगों के लिए। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं next nine news. दरअसल सचिन पायलट ने डंके की चोट पर अपनी बात रखी। उनका कहना ये रहा कि वसुंधरा राजे की सरकार के दौरान जो करप्शन हुआ उसकी जांच पड़ताल होनी चाहिए, कार्रवाई होनी चाहिए। दूसरी ही तरफ पेपर लीक का मुद्दा भी उन्होंने उठा दिया। तो अब यहाँ पर उनका साफ तौर पर कहना है कि उनकी ये मांगे पूरी कर दी जाए, लेकिन अशोक गहलोत कहीं ना कहीं साफ तौर से इनकार करते हुए भी देखे जा रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि सचिन पायलट ने साफ तौर पर अपनी बात रखी, पेपर लीक का उन्होंने मुद्दा उठाया और उन्होंने पंद्रह दिनों का अल्टीमेटम दे दिया। उनका कहना साफ तौर पर रहा कि आर पी एस सी को भंग कर उसका पुनर्गठन भी होना चाहिए। अगर ये मांगे पूरी नहीं होती हैं, पंद्रह मई के दिन जयपुर में सभा के दौरान उन्होंने ये बात कही थी, लेकिन अब सचिन पायलट को जवाब देते हुए नजर आए हैं अशोक गहलोत। जी हां, गहलोत ने कहा है कि पेपर आउट कहां नहीं हो रहे, कानून हमने बनाया, हम पेपर आउट करने वालों को जेल भेज रहे हैं, हमने दो सौ लोगों को जेल भेजा है और किस राज्य ने जेल भेजा, विपक्ष के पास कोई बात नहीं है, वो पेपर आउट हो गए इसलिए उन्हें मुआवजा मिलना चाहिए। इसका आप क्या कहेंगे? इसे बुद्धि का दिवालियापन नहीं कहेंगे? इनको मुआवजा दो। दुनिया के इतिहास में किसी ने कभी मांग की कि क्या पेपर आउट हो गए और जो बच्चे पढ़ाई कर रहे थे एग्जाम नहीं दे पाए उनको मुआवजा दो? दे सकती है क्या सरकार? आप बताइए, ऐसी मांगे भी की जाती हैं। पेपर आउट हो गया तो अच्छे काम किए वो पीछे हो गए, पेपर आउट पेपर आउट हो गया। गुजरात में पंद्रह और, और गुजरात में बाईस पेपर आउट हुए, तो ऐसे में कहाँ पेपर आउट हो रहे हैं। तो अब गहलोत का कहना यह है, छब्बीस लाख बच्चों को रोडवेज में फ्री सफर करवाने की व्यवस्था की, बच्चे दूर दूर से एग्जाम देने आ रहे हैं, छब्बीस लाख लोगों को जिले में रुकवाया, इतनी शानदार व्यवस्था की। वहीं दूसरी ही तरफ उन्होंने पायलट का नाम लिए बिना अपनी बात कही। गहलोत ने विपक्ष में रहकर संघर्ष का जिक्र करते हुए रामेश्वर डूडी और गोविंद सिंह डोटासरा का जिक्र किया, लेकिन सचिन पायलट का नाम नहीं लिया। कहा कि समझते नहीं है क्या करना है। अरे भाई, आप विपक्ष में हैं, हम विपक्ष में थे, डोटासरा जी हमारे अध्यक्ष थे, रामेश्वर डूडी हमारे नेता प्रतिपक्ष थे, हम अपने इशू बनाते थे, इशू बनाए, संघर्ष भी किया। तो वहीं अब यहां पर अल्टीमेटम को लेकर गहलोत ने अपनी बात कह दी है, यानी कि इन बातों से साफ तौर पर जाहिर होता है उन्होंने बुद्धि का दिवालियापन कहा है। तो सियासी अटकलें तेज हो गई हैं, एक नए सिरे से टकराव की शुरुआत के तौर पर इसे देखा जा रहा है।
ऐसे में अशोक गहलोत ने यहां पर ये बातें तो कही, लेकिन दिल्ली में छब्बीस मई के दिन जो बैठक होने जा रही है उस बैठक में ये तमाम दिग्गज नेता हिस्सा लेंगे। सचिन पायलट, अशोक गहलोत, प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा, गोविंद सिंह डोटासरा और डॉक्टर cp joshi भी। तो ऐसे में राजस्थान के सियासी संकट पर अहम फैसला सुनाया जा सकता है। देखते हैं कि सचिन पायलट को क्या वाकई में यहाँ पर अब यहाँ पर जो मांग वह पूरा जो मांग वह करते हुए नजर आए हैं वो पूरी होती है या फिर नहीं। लेकिन आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है इस पर, ये आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तब तक के लिए आप देखते रहिए next nine news.